नमस्कार, DNX विशेश DNX विशेश में आज आप देख रहे हैं शौक, शौक बड़ी चीज है दुनिया में अवल दर्जे का नाम कमा चुके खिलाडी इन्ही खिलाडीों के शौक पे आज हम चर्चा करेंगे खिलाडी जिसे खेल के अलावा अन्य और किस चीज का शौक है निश्चत रूप से दुनिया में यदि खिलाडी पहले नमबर पर है अपनी विधा के लिए जाना जाता है पूरी दुनिया में तो उस खिलाडी को उस खेल के प्रेक्टिस, उस खेल के मैच और उस खेल से जुड़ी ही बातों के अलावा दूसरे किसी भी चीज के लिए समय मिल ही नहीं सकते परन्तो आज हम आपको डियनेक्स विशेश में दुनिया के ऐसे खिलाडियों के शौक से परिचित कराने जा रहे हैं जिनकी बाते शुनकर आप आश्चरे चकित रह जाएंगे इतना बड़ा नाम, इतना शोहरत इसके बाद अपने शौक के लिए समय निकाल लेना आसान बात नहीं है इसके बावजूत दुनिया के नामी गिरामी खिलाडी अपनी शौक पूरा करने के लिए समय निकालते हैं ऐसे ही खिलाडियों के शौक से आज हम आपको डियनेक्स विशेश में परिचित कराने जा रहे हैं दुनिया के दिगज खिलाडियों के शौक को जानने के लिए आप बने रहिएगा इस वीडियो के साथ अंततक खिलाडियों तो साल भर खेल मैदान पर बने रहते हैं लेकिन जब भी मौका मिलता है वे अपने शौक जरूर पूरा करते हैं शौक में चाहे वह पेंटिंग हो य शौक रखते हैं ऐसे ही आज हम आपको परिचित कराने जा रहे हैं देश दुनिया के दिगज खिलाडियों अपनी खेल के लावा शौक पालने के करम में सबसे पहला नाम माइक टैसन दुनिया का दिगज बॉक्षर जो अपने बिवादास पद हरकतों के लिए भी जाना ज चुके हैं इंग्लेंड का सरवाधिक लोकुप्रिय फुटबालर डेविट बेगहम पूरी इंग्लेंड जिसकी दीवानी डेविट बेगहम फुटबाल टीम का मालिक भी है इनका शौक है फेंसिंग अमेरिकन फुटबाल टीम इंटर मियामी के मालिक को अमेरिकी एक्टर क्राम क्रूज ने फैंसिंग सिखाई थी बेखं क्रूज के अपार्टमेंट में फैंसिंग करते हैं अब भारती खिलाडी अनील कुंबले आपको याद होगा दिगज श्पीनर अनील कुंबले भारती टीम का पुर्व कोच अनील कुंबले को फोटोग्राफी का शौक है वे अपने बेटे मैयस के साथ फोटोग्राफी करने निकल पड़ते हैं, जब भी कहीं भी टूर पे होते हैं, वे शोशल मेडिया पर भी अपनी खीची फोटो शेयर करते रहते हैं, आंद्रे प्रलो फुटवाल कोच, इन्हें एक अजीबो गरीब शौक है, वाइन मेकिंग का, इटली के पूर फुटवालर और इवेंट्स के कोच के पास एक वाइनार्ड है, अर्थाक अंगूर का बागान है, वे वाइन की टेस्टिंग और सुधार के सुझाओ भी देते रहते हैं, मारियो बालो टेली, दिगज फुटवालर, इन्हें शौक है पियानो बजाने का, वे कई बार देश का नेशनल एन्थम भी पियानो पर बजा चुके हैं, वे लीवर पूल से खेल चुके हैं, अजय जैराम का नाम आपने शुना होगा, दिगज बैडमेंटन खिलारी, चैन्नाई के जैराम को पेंटिंग का शौक है, लागडाउन में भी उन्होंने कई पे अपने शौक को पूरा करने के लिए दिगज खिलारी समय भी निकाल लेते हैं, और इस शौक के नाम से भी जाने जाते हैं, कहते हैं यदि आप में गुनर है, लगन है, जोश जनून है, अनेक जगहों पर आपको लोग आपके शौक के नाम से भी जान सकते हैं,